नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विमल उमराव और आप लोग देख रहे हैं टाइगर गोट फार्म। आज हम लोग लकड़ियों का बकरियों के लिए बैठने के लिए जो व्यवस्था कर रहे हैं उनके लिए ये पटरे लगा के एक बेड बकरियों का बना रहे हैं, जो तखत वगैरह होती है बेंच टाइप की, वो हम इधर बना रहे हैं। और ये हमारी इधर ये लकड़ी जमा है। चूँकि बकरियों को जैसा आप लोगों को पता है सर्दियों का मौसम आ रहा है और सर्दियों के मौसम में बकरियों को ज़मीन में नहीं बैठने देना है, चूँकि नमी से क्या है बकरियों को बहुत अधिक दिक्कतें होती हैं, निमोनिया वगैरह की शिकायत होती है। इसलिए चूँकि बारिश के बाद ही सर्दियाँ आती हैं तो ज़मीन में क्या होता है कि काफ़ी हद तक नमी रहती है और उस नमी को दूर करने के लिए हम लोग लकड़ी का प्रयोग करते हैं ताकि बकरियाँ जितना अधिक नमी से दूर रहेंगी उतनी ही अच्छी स्वस्थ रहेंगी। तो आप ये पीछे देख सकते हैं, इधर लकड़ी की हम बना रहे हैं, बकरियों को बैठने के लिए चौकी टाइप का बना रहे हैं। तो चलिए मैं आपको वीडियो बैक कैमरे में करके दिखा देता हूँ सारी चीज़ें कि कैसा क्या हम तैयार कर रहे हैं। इसके लिए हमने कोई लेबर वगैरह नहीं लगा रखी है, खुद ही बना रहे हैं। क्योंकि ये लकड़ी हमारे पास थी, ये हमने नीम का पेड़ था उसकी कटाई करके ये बनवा लिए थे तख्ते साल डेढ़ साल पहले, बकरी फार्म शुरू करने के पहले ही हमने सारा इंतज़ाम कर लिया था। तो यदि आप लोग भी बकरी पालन करने की सोच रहे हैं या काम स्टार्ट करने की सोच रहे हैं तो थोड़ी-थोड़ी व्यवस्था आप धीरे-धीरे करते रहिए और जब आप काम चालू करेंगे तो उतनी ही कम चीज़ें आपको लेनी पड़ेंगी। तो चलिए मैं बैक करके आप लोगों को दिखाता हूँ। कर लिया है बैक, अब आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये आप लोग देख सकते हैं, ये लकड़ी की चौकी है जो हम बना रहे हैं। तो ये हमने तीन लकड़ियाँ ये ली हैं, खड़ी कर दी हैं, तीन लकड़ी हमने खड़ी की हुई है। और ये जो पटरे की चौड़ाई है ये हमने चार इंच की चौड़ाई ली है, तो चार इंच ये खड़ा कर दिया तो चार इंच की ऊंचाई पे हो जाएगा। और तीन तीन हमने लगाई है, एक लकड़ी ये लगाई है, एक ये लगाई है बीच में, एक इधर किनारे लगाई हुई है। चूँकि यदि हम दो लकड़ियाँ लगा रहे थे, इधर एक लकड़ी एक इधर लकड़ी लगा रहे थे, तो ये बीच में काफ़ी झोल हो रहा था, लफ रहा था या बैठने से नीचे डगमगा रहा था। इस वजह से हमने इसमें तीन लकड़ियाँ स्टेट खड़ी लगाई हैं। इसके बाद हमने पट जो लकड़ी लगाई हुई है लगाई हुई है ये आप लोग देख सकते हैं, ये हमने ये चार इंच की है, जिसकी कटिंग है ये चार इंच की है। तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये हमने छः जो हैं छः पटरे लगाए हुए हैं। और इसकी जो लंबाई है ये पाँच फुट के पटरे हैं, पाँच फुट लंबाई है। और ये हमने कोई नाप के नहीं देखा हुआ है, लेकिन तीन फुट से ऊपर ही होगी। इसकी जो चौड़ाई है वो तीन फुट से ऊपर होगी। चलिए मैं नाप भी देता हूँ, ये फीता रखा हुआ है। तो वीडियो बनाते हुए थोड़ा दिक्कत होती है अकेले में सारी चीज़ें करना। तो ये देखिए आप, हाँ तीन फुट थोड़ा कम है, थोड़ा कम है, नहीं तो ये तीन फुट है। तो इसकी जो चौड़ाई है वो तीन फुट है, लंबाई जो है इसकी पाँच फुट। तो हमने नाप भी लिया है और ये सारा इंस्ट्रूमेंट हमारा रखा हुआ है। ये सारी चीज़ें हम पहले ही फार्म बनाने से पहले ही ले आए थे। ये कटर भी लाए थे काटने के लिए, लकड़ी वगैरह काटने के लिए, और ड्रिल मशीन भी लाए थे। तो ये सारी चीज़ें हैं, इनको हम कंप्लीट कर रहे हैं। चूँकि एक दो मेरे पास पहले से बने हुए हैं तो वो थोड़ा कम पड़ रहे थे, बकरियां चूँकि ज़्यादा हैं, बैठने नहीं दे रही थी। तो अभी ये पूरा फिनिश करना है, इसकी हम कटिंग करेंगे बराबर। तो इस तरह से आप लोग भी बकरियों के लिए ये मचान या जो भी आपकी तरफ बोलते हैं, लकड़ी के जो पटरे हैं, इस तरह से बनाना है, आपको भी इसकी व्यवस्था करनी है। क्योंकि यदि आप बकरियों को नमी से बचा लेंगे तो आपकी बकरियां जो हैं वो स्वस्थ रहेंगी, ज़्यादा उनमें देख रेख की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बाकी आप देख सकते हैं कि बारिश के बाद जो है नमी भरपूर मात्रा में रहती है, चूँकि बारिश से पानी आ जाता है। आप देख सकते हैं फार्म में भी आप कि इसकी नमी जो है, इसमें भरपूर मात्रा में नमी है। यदि बकरियों को हम यहाँ रखें तो फिर ज़मीन में बैठने लायक ज़मीन नहीं है। तो इस वजह से ये सारी चीज़ें हम व्यवस्थाएं कर रहे हैं। तो मेरा विचार आया क्यों ना आप लोगों को इससे रिलेटेड जानकारी दे दी जाए। इससे पहले जो मैंने वीडियो डाला है कि बकरियों को सर्दियों में कैसे बचाएं, उस पर मैंने वीडियो में बताया था इस लकड़ी के तख्ते के बारे में कि आपको इस तरह से इसकी व्यवस्था करनी है। बाकी, बाकी बनाते हुए मैंने आपको दिखा दिया है, तो आप लोग भी ऐसा कर सकते हैं। तो यदि बकरी पालन में आप लोग उतर रहे हैं या बकरियां आपके पास हैं और उनकी निमोनिया खांसी की दिक्कत जो है वो नहीं दूर हो रही है, आप काफ़ी परेशान हैं, तो इस तरह से यदि आप सारी व्यवस्थाएं करेंगे तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपकी बकरियों की जो निमोनिया खांसी और इस तरह की चीज़ें हैं वो दूर रहेंगी और बकरियां आपकी स्वस्थ रहेंगी। बाकी सर्दियों के मौसम में आप लोगों को एक चीज़ ध्यान देने की ज़रूरत ये है कि आप उनको समय-समय पर जो मैंने तेल का फार्मूला बताया हुआ है वो भी आपको कर लेना है। तेल का फार्मूला यदि आप वो लोग देते रहेंगे सर्दियों में तो तेल में क्या होता है, वसा की मात्रा काफ़ी अधिक मात्रा में होता है तेल में वसा, तो बकरियों को सर्दियाँ जो है वो नहीं लगेंगी और हल्की फुल्की जुकाम खांसी भी हुई तो वो भी ठीक हो जाएगी। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, आप इससे ज़रूर कुछ ना कुछ सीखे होंगे। और यदि आपने अभी तक सिर्फ एलिवेटेड शेड देखे हैं, एलिवेटेड शेड का ही मन में बना रखा है, विचार बना रखा है उस तरह से रखने के लिए, तो ये भी एक प्रकार का एलिवेटेड शेड ही इसको मान लीजिए, क्योंकि ये ज़मीन से कुछ ऊपर रहेगा, लकड़ियाँ, लकड़ियों के ऊपर बकरियाँ इसमें बैठेंगी। तो ये थोड़ा सस्ता भी पड़ जाता है, क्योंकि यदि आप एलिवेटेड शेड बनवाएंगे तो काफ़ी महंगे भी पड़ते हैं। और मैं चूँकि ये मेरी घर की लकड़ी है, मैंने कोई बाहर से मार्केट से नहीं ख़रीदा, इसलिए प्राइस वगैरह नहीं पता है। बाकी कई लोगों से बात हुई तो उन्होंने बताया कि 12 से 20 रुपए किलो तक ये लकड़ी मिल जाती है और लगभग 300-400 रुपये में आपका ये जो बनके तैयार हो जाएगा। जो हमने बनाए हैं ये 300-400 रुपये में बनके तैयार हो जाएगा। बाकी यदि घर की लकड़ी है तो फिर ये थोड़ा कॉस्टली इसलिए मुझे पड़ रहा है क्योंकि ये नीम की लकड़ी है और इसकी जो चिराई विराई है हमने साढ़े दस हज़ार रुपये में पूरा लकड़ी के पटरे निकलवाए थे। तो काउंट तो नहीं किए कितने पटरे हैं, लेकिन काफ़ी हैं, पूरे फार्म के लिए पर्याप्त मात्रा में हो जाएंगे। तो इस तरह से सर्दियों में बकरियों के लिए व्यवस्थाएं हम कर रहे हैं। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और यदि मेरे द्वारा किया गया प्रयास या मेरे द्वारा दिया गया नॉलेज, जो भी बातें मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, उससे यदि आप लोगों को थोड़ा बहुत भी लाभ मिल रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमें सपोर्ट करें, आगे बढ़ाएं। और यदि आप लोगों के पास कोई समस्या है तो आप हमसे शेयर कर सकते हैं, हमसे पूछ सकते हैं। जहाँ तक प्रयास होगा, हर संभव प्रयास मैं करूँगा कि आप लोगों की जो समस्याएं वो दूर हो जाएं। क्योंकि इस लाइन में मैं जुड़ा हुआ हूँ तो यदि आप कोई भी काम करते हैं तो थोड़ी बहुत नॉलेज तो हो ही जाती है। मैं अपने आप को बहुत सर्वसंपन्न ज्ञानी नहीं बता रहा हूँ, लेकिन कुछ हद तक नॉलेज हो जाती है कोई भी काम करने से। तो यदि उससे रिलेटेड आप जो भी क्वेश्चन पूछते हैं, आपको कोई भी समस्या है उससे रिलेटेड आपको मुझे कुछ जानकारी है तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। तो चलता हूं दोस्तों, मिलूँगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, have a good day, thank you.